हेलो दोस्तों, welcome Zakir New English Teacher के सभी एस्पायरेंट का मैं जाकिर अली एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम Synthesis की बेहतरीन क्लास लेकर आए हैं। दोस्तों आज हम बात करेंगे फाइनाइट नॉन Finite Verb की, phrase की, clause की, gerund की, infinitive की, participle की और फ्रेंड और भी इसके पार्ट हैं। तो पहला पार्ट हम लेकर आए हैं। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Synthesis क्या है। ठीक है दोस्तों। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियो अच्छी लगे तो एक कमेंट और एक लाइक तो बनता ही है। चलिए बिना किसी देरी के अब हम बात करते हैं Synthesis की। तो देखिए Synthesis क्या होता है। Synthesis is the way of combining a set of simple sentence. जो साधारण वाक्य होते हैं उनके जो ग्रुप जो सेट होता है उसको कंबाइन करके एक नया सेंटेंस बनाया जाता है। ठीक है, एक से अधिक साधारण वाक्यों को जोड़कर एक वाक्य बनाना। किंतु यहाँ इस बात का ध्यान रहे कि ये सेंटेंस जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। ठीक है, तो अब हम बात करते हैं आगे। अब सेंटेंस की बात आई है तो पहले सेंटेंस को समझ लेते हैं, सेंटेंस क्या है। तो देखिए sentence is the group of words which has any sense. शब्दों का ऐसा समूह जो एक अर्थ रखता है। ठीक है, शब्दों का समूह जो अपना पूर्ण अर्थ दे वो वाक्य कहलाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ लेते हैं। अब हम बात कर लेते हैं काइंड्स ऑफ सेंटेंस की। तो जो सेंटेंसेस हैं तो इनकी हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम सिंपल सेंटेंस की बात करते हैं। A simple sentence is one that has only one finite verb expressed और अंडरस्टूड। तो जो सिंपल सेंटेंस होता है वो साधारण वाक्य जो होता है उसमें केवल एक मुख्य क्रिया होती है, यानी एक मेन वर्ब होती है जिसे हम Finite Verb कहते हैं, और चाहे वो प्रकट हो या छिपी हुई हो, यानी या तो वो सबके सामने हो या छिपी हो। ठीक है, तो एक वर्ब का होना यहाँ आवश्यक है। ठीक है, simple sentence is one that has only one finite verb. इसमें केवल एक ही क्रिया होती है साधारण वाक्य में। ठीक है, जैसे हम इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। The teacher is teaching his class. तो ये is teaching, ठीक है, यहाँ एक क्रिया है। ठीक है, चलिए आगे हम बात कर लेते हैं कॉम्प्लेक्स सेंटेंस की। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस क्या है दोस्तों? कॉम्प्लेक्स सेंटेंस जो है इसे हम संयुक्त वाक्य कहते हैं। ठीक है, a complex sentence consist of a principal clause and one or more subordinate clauses. ठीक है, संयुक्त वाक्य में क्या होता है, एक प्रिंसिपल clause होता है, क्या होता है, एक प्रिंसिपल clause होता है, एंड वन और मोर, एक या अधिक सबऑर्डिनेट clause होते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसका एक एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे I was learning a question which was difficult. ठीक है, तो यहाँ, यहाँ जो हम देखते हैं कि यहाँ I was learning a question which was difficult, तो यहाँ एक clause ये है और दूसरा clause ये है। ठीक है, ऐसे ही हम अगला सेंटेंस देखते हैं, Sheila began to weep because she was rebuked. ठीक है, आगे देख लेते हैं कंपाउंड सेंटेंस। कंपाउंड सेंटेंस जो होता है उसे मिश्र वाक्य कहते हैं या मिश्रित वाक्य कहते हैं। A compound sentence is made of two or more principal और मेन clause. देखिए, जो कंपाउंड सेंटेंस होता है वो क्या होता है, दो या अधिक प्रिंसिपल clause होंगे या मेन क्लासेस होंगे इसमें। ठीक है, जैसे आप देख सकते हैं God made the country and man made the town. तो देखिए दोनों ही मेन clause है, ठीक है, और एंड से जुड़े हैं, तो ये क्या है, कंपाउंड सेंटेंस है। आप एंड से ना जोड़ें तो इसमें कॉमा लगा दें, यहाँ पर, यहाँ पर कॉमा लगा दें। ठीक है, God made the country, man made the town. ठीक है, तो ये जो है हमारे कंपाउंड सेंटेंस है। चलिए आगे बात कर लेते हैं, आगे बात कर लेते हैं हम clause की। अब clause क्या होते हैं दोस्तों, clause जो होते हैं, clause को समझ लेते हैं। अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, शब्दों का समूह, which forms a part of the sentence, जो वाक्य का एक भाग होता है, and contains only one subject and one predicate. इसमें एक सब्जेक्ट होता है और एक प्रेडिकेट होता है, इज कॉल्ड अ clause, जो clause कहलाता है। ठीक है, तो हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि शब्दों का ऐसा समूह जो किसी वाक्य का भाग हो और उसमें एक सब्जेक्ट यानी कर्ता हो एक प्रेडिकेट जिसे हम विधेय कहते हैं, ठीक है। और clause जो होता है उसमें एक सब्जेक्ट और एक Finite Verb होना जरूरी है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। He told me that he would go to Bareilly next week. तो ये जो टोल्ड मी है, ही टोल्ड मी, ठीक है, और इसके बाद में ये जो यहाँ से ये he would go to Bareilly next week, तो देखिए यहाँ ही टोल्ड, तो एक वर्ड, एक सब्जेक्ट और एक वर्ब, ठीक है, एक सब्जेक्ट और एक वर्ब। ही वुड गो, तो एक सब्जेक्ट और एक वर्ब। तो आप देख सकते हैं कि दोनों में एक एक सब्जेक्ट है और एक एक वर्ब है, तो ये clause कहलाता है। इसके बाद जो clause होते हैं वो अलग-अलग टाइप के होते हैं। तो इसमें जैसे प्रिंसिपल clause की बात कर लेते हैं। तो प्रिंसिपल clause क्या होता है पहले उसको समझ लेते हैं। प्रिंसिपल clause जो होता है इसे मुख्य clause तो उपवाक होता है, clause का अर्थ होता है उपवाक, उपवाक, ठीक है। अब प्रिंसिपल का अर्थ होता है मुख्य, तो मुख्य उपवाक्य होता है, ठीक है। किसी वाक्य का वह clause जो दूसरे clause पर आश्रित ना हो, ठीक है। मुख्य मेन जो होता है वो किसी पर आश्रित थोड़ी होगा, तो मुख्य clause जो होता है वो मेन प्रिंसिपल clause जो, प्रिंसिपल clause जो होता है वो मेन clause होता है, यानी मुख्य। तो किसी वाक्य का वह clause जो किसी दूसरे clause पर आश्रित ना हो तथा अपना खुद का भाव प्रकट करता हो, वो प्रिंसिपल clause कहलाता है, ठीक है। जैसे आप देख सकते हैं it is certain, ठीक है, ये निश्चित है। तो ये it is certain ये क्या है, ये प्रिंसिपल clause है। और बाकी जो बचा है वो जो है आप देख सकते हैं he win, that he will win the election. तो it is certain इसी पे ही तो निर्भर है, तो ये तो जो जिस पे जो निर्भर है वही तो मेन clause है। ये आप ऐसे कह सकते हैं all the teacher love him, सारे अध्यापक उससे प्रेम करते हैं because he respect them, ठीक है। तो अब जो सारे टीचर हैं, जो सारे टीचर हैं all the teachers. अगर ये टीचर प्रेम करते हैं तो इसकी क्या कारण है कि वह सबका सम्मान करता है, तभी करते हैं, क्योंकि ये मेन है, तभी तो सब उस सब जो है उससे प्रेम करते हैं। ठीक है, चलिए इसके बाद कोऑर्डिनेट clause. कोऑर्डिनेट clause जो होता है इसे कहते हैं समान पदीय उप clause, यानी बराबर बराबर के उप clause होते हैं। जैसे we we want to know why he failed. ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो कोऑर्डिनेट clause है तो ये क्या है, दोनों स्वतंत्र हैं और इनका अपना पूर्ण जो भाव है वो क्लियर है एकदम, और दोनों ही प्रिंसिपल clause के ही तरह अपना महत्व रखते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। The student who work hard get good mark. तो the student who work hard, ठीक, गेट गुड मार्क्स। ठीक है, तो यहाँ आप देख सकते हैं ये क्या है, यहाँ दोनों clause जो हैं वो सेम है। ठीक है, चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं सबऑर्डिनेट clause की। सबऑर्डिनेट clause क्या होता है? तो सबऑर्डिनेट clause जो होता है दोस्तों वो क्या होता है कि जो वाक्य है, जो वाक्य है और जो वाक्य में स्वयं स्वतंत्र हो और अपना पूरा अर्थ ना दे सके। ठीक है, स्वतंत्र तो हो लेकिन वो अपना पूरा अर्थ दे ना दे सके, वो प्रिंसिपल clause पे ही निर्भर करता हो। ठीक है, उसे हम सबऑर्डिनेट clause कहते हैं। और ये भी तीन तरह के होते हैं, इसमें नाउन clause है, एडजेक्टिव clause है, एडवर्ब clause है। इनके बारे में मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ आपको, तो इसमें टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। ठीक है, आइए अब देख लेते हैं phrase. तो phrase क्या है दोस्तों, phrase क्या होते हैं, phrase को समझ लेते हैं। तो phrase क्या है, a combination of words that makes sense but not a complete sense is called phrase. शब्दों का ऐसा कॉम्बिनेशन, ऐसा समायोजन जो सेंस बनाता है लेकिन कंप्लीट सेंस नहीं देता है। सेंस तो देता है लेकिन कंप्लीट सेंस नहीं देता है, phrase कहलाता है। और दोस्तों एक बात यहाँ, यहाँ देखना बहुत ज़रूरी है, इसमें वर्ब नहीं होती है। ठीक है, जो phrase होता है उसमें वर्ब जो है Finite Verb नहीं होती है। ठीक है, हाँ, सब्जेक्ट जरूर हो सकता है, phrase इसमें सब्जेक्ट हो सकता है, लेकिन Finite Verb नहीं हो सकती। इसका एक एग्जाम्पल देख लीजिए। My friend failed in spite of the best effort. In spite of the best effort. तो आप यहाँ देखें, जो पहला जो है my friend failed, ये तो एक clause है, इसमें यहाँ my friend subject है और फेल्ड जो है वर्ब है। लेकिन आप आगे देखते हैं जो दूसरा भाग है यहाँ से, उसमें देख लीजिए आप, ऑफ his best friend, यहाँ आप देख लीजिए ना तो कोई वर्ब है, ठीक है, है नहीं है, तो क्या है, ये एक phrase है। ठीक है, अब हम बात करते हैं phrase के प्रकार की, कितने टाइप के होते हैं। जैसे clause तीन टाइप के होते हैं, ऐसी phrase भी तीन टाइप के होते हैं। तो सबसे पहला phrase देख लेते हैं, नाउन phrase. नाउन phrase क्या होता है? A noun phrase is a group of words that does the work of a noun. Noun phrase जो होता है वो क्या है, एक नाउन का कार्य करता है। ठीक है फ्रेंड, जैसे आप देख लीजिए, the boy wants to see the Taj Mahal. ठीक है, तो ये जो टू सी द ताजमहल है, ये क्या है, एक phrase है। कौन सा phrase है? नाउन phrase, क्योंकि ताजमहल क्या है। ठीक है, चलिए आगे आते हैं। आगे है एडजेक्टिव clause. दोस्तों एडजेक्टिव, एडजेक्टिव clause की हम बात करते हैं तो an adjective phrase is a group of words that does the work of an adjective. दोस्तों एडजेक्टिव clause शब्दों का ऐसा समूह होता है जो एक नाउन, सॉरी, एक एडजेक्टिव का काम करता है। ठीक है, जैसे आप देख सकते हैं, I purchased a pen with a golden nib. ठीक है, तो ये देखिए विद अ गोल्डन निब क्या है, सुनहरे निब वाला पेन। ठीक है, तो ये क्या है, एडजेक्टिव। ये विशेषता बता रहा है ना इस पेन की निब की। ठीक है, तो एडजेक्टिव हो गया। ठीक है, नाउन की विशेषता बता रहा है। आइए अब जान लेते हैं एडवर्ब phrase को। सॉरी, एडवर्ब phrase क्या है? An adverb phrase is a group of words that does the work of adverb is called adverb phrase. ठीक है, एडवर्ब phrase क्या होता है? शब्दों का ऐसा समूह जो एडवर्ब का कार्य करता हो तो एडवर्ब phrase कहलाता है। जैसे I love you with all my heart. ठीक है, आप यहाँ देख सकते हैं ये with all my heart, with all my heart, ये क्या है? एडवर्ब phrase है। ठीक है, यहाँ ये एक एडवर्ब का, क्योंकि देखिए ये सब्जेक्ट हो गया, ये वर्ब हो गई और ये ऑब्जेक्ट, और ये जो बचा है ये एडवर्ब का कार्य कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अब बात हम कर लेते हैं फाइनाइट और नॉन फाइनाइट वर्ब की। यहाँ थोड़ा सा ध्यान दे लें, हालांकि फाइनाइट और नॉन फाइनाइट पे एक बेहतरीन वीडियो मैं बना चुका हूँ, तो अब मैं फाइनाइट और नॉन फाइनाइट वर्ब के बारे में आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, जो वर्ब जो वर्ब यहाँ आपको याद रखना है कि जो वर्ब सब्जेक्ट के नंबर या पर्सन के अनुसार प्रभावित होती है, बदलती है, वो फाइनाइट वर्ब कहलाती है। जो वर्ब जो है वो कर्ता के वचन या कर्ता के जो पर्सन होता है, व्यक्ति होता है, उसके अनुसार बदलती है, वो फाइनाइट वर्ब कहलाती है। और जो वर्ब जिस पे सब्जेक्ट के नंबर और उसके पर्सन का कोई इफेक्ट नहीं होता, कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वो नॉन फाइनाइट वर्ब कहलाती है। या ये कह सकते हैं कि फाइनाइट वर्ब क्रिया का कार्य करती है, क्योंकि वर्ब है इसलिए क्रिया का कार्य करती है। नॉन फाइनाइट वर्ब वर्ब तो है लेकिन क्रिया का कार्य नहीं करती है। ठीक है, तो फाइनाइट वर्ब आपकी दो तरह की हो सकती हैं, एक हेल्पिंग वर्ब जिसे हम ऑक्सिलरी वर्ब कहते हैं, ये दो तरह की होती हैं, एक मॉडल ऑक्सिलरी और प्राइमरी ऑक्सिलरी। ठीक है, और फिर दूसरा इसका टाइप होता है वो मेन वर्ब यानी मुख्य क्रिया। नॉन फाइनाइट वर्ब जो होती है वो हमारी तीन प्रकार की होती है, एक होती है हमारी gerund, दूसरी होती है participle, तीसरी होती है infinitive. ठीक है, चाहे इनका क्रम आप कुछ भी रख लें, यही होती है। ठीक है, तो इनके बारे में भी मैं वीडियो में बहुत कुछ बता चुका हूँ, बहुत ढेर सारा कंटेंट है, इनकी अलग अलग वीडियो मैंने बनाई है, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम बात कर लेते हैं सिंपल सेंटेंस की। जो सिंपल सेंटेंस है दोस्तों, सिंपल सेंटेंस क्या होता है? तो सिंपल सेंटेंस में क्या होता है कि एक फाइनाइट वर्ब होना आवश्यक है, इसमें एक फाइनाइट वर्ब का होना ज़रूरी है। जबकि इसमें जब हम दो सेंटेंसों को जोड़कर एक सेंटेंस बनाते हैं तो उनको जोड़ते समय, ठीक है, सिंपल सेंटेंस जो होते हैं उनमें एक फाइनाइट वर्ब का होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, अब ये जुड़ते कैसे हैं, तो इनमें हम यूज कर लेते हैं, जैसे हमने यहाँ यूज किया है participle का, ठीक है। तो participle का यूज करके कैसे हम जोड़ते हैं, तो सबसे पहले ले लेते हैं प्रेजेंट participle, ठीक है। प्रेजेंट participle का हम प्रयोग करते हैं। तो सबसे पहला नियम है हमारा participle का। तो participle के नियम को शुरू, प्रेजेंट participle के नियम को शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे दूं कि participle का प्रयोग हमेशा ऐसे वाक्यों को जोड़ने में किया जाता है जिनके Finite Verb यानी मुख्य क्रिया जो होती है वो अलग-अलग हो, ठीक है, उनकी क्रिया अलग-अलग हो, यानी जो वर्ब है वो अलग-अलग हो, डिफरेंट डिफरेंट हो, लेकिन उनका सब्जेक्ट एक ही हो, ठीक है। participle का प्रयोग हम हमेशा उन वाक्यों में करते हैं जिनका सब्जेक्ट तो एक होता है लेकिन उनकी जो क्रिया होती है वो अलग-अलग, यानी वर्ब जो है वो अलग-अलग होती है, डिफरेंट डिफरेंट होती है। और जब हम इन्हें जोड़ते हैं तो हमें बहुत ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि इसका ट्रांसलेशन जो है वो चेंज ना हो जाए, इसलिए इसका ध्यान रखना पड़ता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्रेजेंट participle, ठीक है। अब प्रेजेंट participle क्या होता है? प्रेजेंट participle का प्रयोग जो होता है, वर्ब जो होती है हमारी वर्ब, उसमें क्या काम करते हैं, I N G जोड़ देते हैं, ठीक है। जैसे जब एक ही सब्जेक्ट के द्वारा दो अलग-अलग काम होते हों, जब एक कर्ता के द्वारा दो अलग-अलग कार्य करते हों, होते हों, जैसे रानी वेंट आउट, रानी बाहर गई, she was singing, वह गा रही थी। तो देखिए रानी बाहर गई और गा भी रही थी, यानी कर्ता एक ही है लेकिन कार्य अलग-अलग है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि रा-, इसे ऐसे बनाएंगे, Rani went out singing, रानी गाते हुए बाहर चली गई, ठीक है। चलिए अगला इसका नियम देख लेते हैं, और सॉरी अगला सेंटेंस देख लेते हैं और उसका अगला नियम भी है। क्या है नियम? कि जब एक कर्ता के द्वारा तुरंत दूसरा कार्य होता हो, जब एक कर्ता के द्वारा तुरंत दूसरा कार्य होता हो, ठीक है दोस्तों, जब एक सब्जेक्ट के द्वारा तुरंत दूसरा कार्य होगा तो हम वहाँ प्रेजेंट participle का प्रयोग करेंगे। जैसे Ravi open the box, Ravi ने संदूक खोला, ही बिगन टू रीड, वो उसने पढ़ना शुरू कर दिया। तो संदूक खोला और पढ़ना शुरू कर दिया, खोलते ही तो पढ़ना शुरू कर दिया, तुरंत दूसरा कार्य तो हुआ। तो opening the book, sorry box नहीं है बुक है, opening the book Ravi began to read, Ravi ने पढ़ना शुरू कर दिया। तो यहाँ जो ओपनिंग का हमने प्रयोग किया ये प्रेजेंट participle के रूप में किया है, ठीक है फ्रेंड। चलिए आगे देख लेते हैं, आगे देख लेते हैं अगला इसका एक नियम कहता है कि जब दो कार्यों में पहला कार्य दूसरे कार्य कार्य के लिए किया जाता हो, यानी पहला जो कार्य है वो दूसरे कार्य के लिए किया जाता हो, तब हम क्या करेंगे, तब प्रेजेंट participle का प्रयोग करेंगे। जैसे they took off their shoes, उन्होंने अपने जूते उतारे। दे एंटर्ड द टेम्पल, उन्होंने मंदिर में प्रवेश किया। देखिए जब जूते उतारे हैं तभी मंदिर में प्रवेश किया, यानी मंदिर में प्रवेश करने के लिए ही जूते उतारे हैं। ठीक है, तो हम इसको ऐसे बनाएंगे, taking off their shoes they entered the temple, जूते उतार कर उन्होंने मंदिर में प्रवेश किया। तो यहाँ जो प्रयोग हुआ है participle का, वो प्रेजेंट participle का प्रयोग हुआ है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला एग्जाम्पल और अगला रूल हम देख लेते हैं। कारण बताने के लिए प्रेजेंट participle का प्रयोग, कारण बताने के लिए प्रेजेंट participle का प्रयोग हम एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस दोनों के लिए कर सकते हैं। ठीक है, आप देख लीजिए, देखिए शेखर वाज एब्सेंट, शेखर अनुपस्थित था। I gave the message to his wife, मैंने उसकी पत्नी को संदेश दिया। अब देखिए शेखर अब से अनुपस्थित था, तब जब शेखर होता था उसे दिया जाता। अब चूंकि शेखर एब्सेंट है, अनुपस्थित है, तो उसकी पत्नी को मैसेज दिया। तो क्या लिखेंगे, Shekhar being absent I gave the message to his wife. Shekhar के अनुपस्थित होने पर मैंने उसकी पत्नी को क्या किया, क्या किया, संदेश दिया। ठीक है, तो आप इसका ध्यान रखना, जहाँ ये बाज बर is M R हो वहाँ बीइंग का प्रयोग होना है। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। अगला अगला हमारा जो रूल है वो क्या कहता है, जब पहले कार्य के दौरान ही दूसरा कार्य किया जाता हो, जब पहले कार्य के दौरान ही दूसरा कार्य किया जाता हो, तब पहले कार्य को प्रेजेंट participle में व्यक्त करते हैं। ठीक है, और यहाँ पर वाइल का प्रयोग, किसका प्रयोग, वाइल, वाइल का प्रयोग किया जाता है। जैसे Mukesh was reading he slept, Mukesh पढ़ रहा था वह सो गया। तो वाइल रीडिंग मुकेश स्लेप्ट, पढ़ते पढ़ते मुकेश सो गया। ठीक है, तो वाइल रीडिंग ये भी प्रेजेंट participle का प्रयोग हुआ। अब हम बात कर लेते हैं पास्ट participle की। दोस्तों पास्ट participle के बारे में हम थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। जब कोई कार्य पास्ट टेंस में होकर जब कोई कार्य पास्ट टेंस में हो होकर एडजेक्टिव का कार्य करे या किसी नाउन की विशेषता बताए तो वो पास्ट participle होता है। ठीक है, और ज़्यादातर जो ट्रांजिटिव वर्ब हैं, बहुत सी जो ट्रांजिटिव वर्ब हैं उनका ही पास्ट participle बनता है। ठीक है, एक्टिव वॉइस होती है तो हम क्या करते हैं, वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग कर लेते हैं। ठीक है, चलिए अब हम देख लेते हैं। तो अच्छा, इसमें एक बात का ध्यान रखना, इसमें जैसे हुआ, करते हुए, इस तरीके से होता है। ठीक है, जैसे आई सा ए बर्ड, मैंने एक पक्षी देखा। द बर्ड वाज वुंडेड, पक्षी घायल था। आई सा आ वुंडेड बर्ड, मैंने एक घायल पक्षी देखा। तो देखिए बर्ड तो हमारा नाउन है और वुंडेड जो है वो उसका विशेषता बता रहा है, यानी एडजेक्टिव है। तो यहाँ एडजेक्टिव का कार्य हो रहा है, तो क्या कर रहे हैं हम यहाँ पर, क्या कर रहे हैं, पास्ट participle का यूज कर रहे हैं। ठीक है, आगे देख लेते हैं। आई फाउंड माई पर्स, मैंने अपना बटुआ पाया। द पर्स वाज लॉस्ट, यहाँ आर है, ठीक है, ध्यान रखना, बटुआ खो गया था। तो I found my lost purse, sorry lost purse, मैंने अपना खोया बटुआ। तो पर्स क्या है, नाउन है, और लॉस्ट क्या है, इसकी विशेषता बता रहा है कि पर्स कैसा है, खोया हुआ है, यानी एडजेक्टिव का कार्य करता है। तो यहाँ हमने participle का यूज किया। ठीक है फ्रेंड, चलिए इसके बाद हम बात कर लेते हैं परफेक्ट participle की। परफेक्ट का participle का जो कार्य है उसको देखें। यदि एक कार्य दूसरे कार्य के प्रारंभ होने से पहले ही समाप्त हो जाता है तो पहले कार्य को परफेक्ट participle में बनाते हैं और दोनों कार्यों का समान महत्व होता है। अच्छा दोस्तों, इसमें इतना और ध्यान रखना है, क्या रखना है कि एक्टिव वॉइस के लिए हमें हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाना है और पैसिव वॉइस के लिए हैविंग बीन प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे। ठीक है, जैसे इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं। Rahul completed his work, he went home. तो यहाँ ये एक्टिव वॉइस है, तो having completed his work he went home. ठीक है, तो सॉरी यहाँ राहुल कर लीजिए क्योंकि ये टाइप हो है। ठीक है, समझ में आ रहा है। Rahul completed his work he went home. Rahul ने काम अपना पूरा कर लिया, वह घर गया। Having completed his work he oh sorry Rahul went home. तो राहुल ने अपना कार्य पूरा करके घर चला गया, यानी पहला कार्य शुरू होने से पहले ही, ठीक है, सॉरी दूसरा कार्य शुरू होने से पहले ही पहला कार्य समाप्त हो गया। ठीक है, अगला देख लेते हैं। Deena built a house in the city, he left his village. देखिए उसने अपना घर शहर में बनाया तो उसने गांव छोड़ दिया। पहले घर बनाया पर दूसरा कार्य, दूसरा कार्य क्या है, घर छोड़ना, गांव छोड़ना है, तो उसने गांव छोड़ा। तो having built a house in the city, शहर में घर बनाकर ही लेफ्ट द विलेज, उसने गांव छोड़ दिया। ठीक है, घर बना, गांव छोड़ा, पहले का सॉरी दूसरे कार्य के शुरू होने से पहले ही उसने पहला कार्य कर लिया। अब इसके बाद देखिए जब पैसिव वॉइस होगी, the plane was delayed at oh sorry by the fog, कोहरे के द्वारा जो प्लेन था, हवाई जहाज था, वो लेट था। इट रीच लेट, ये देर से पहुंचा। तो कैसे बनेगा, having been by the fog the plane reach late. तो हमने आपको बताया था जब पैसिव वॉइस में होगा तो हम क्या करेंगे, हैविंग बीन, हैविंग बीन और वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे, और यहाँ हमने वही किया। ठीक है, आगे देख लेते हैं, Infinitive का प्रयोग देख लेते हैं, यूज ऑफ Infinitive. तो जैसे participle या प्रेजेंट participle या पास्ट participle या परफेक्ट participle की हम बात कर रहे थे, उसी तरह से हम यहाँ पर Infinitive की बात करेंगे। ठीक है, अब Infinitive की जब हम बात करने जा रहे हैं तो हम अब इनके नियमों को समझेंगे। Infinitive का प्रयोग हम कहाँ करेंगे? देखिए जब हमारा हिंदी वाक्य होता है उसमें ना नी हो, जैसे करने को, ठीक है, ने को आ गया, ने, ना, नी, ने, इस तरीके से आए, तो हमें क्या काम करना है, Infinitive का प्रयोग करना है। तो उसमें सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सिंपल Infinitive की। सिंपल Infinitive में क्या होता है, जब एक्टिव वॉइस होगा तो टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी, जब पैसिव वॉइस होगा तो टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी। ठीक है, अब जैसे आगे चलते हैं, देख लेते हैं इसके एग्जाम्पल को। जैसे Radha wanted to buy some cloth, Radha कुछ कपड़े खरीदना चाहती थी। शी वेंट टू मार्केट, वो बाहर जा गई। अब देखिए राधा कपड़ा खरीदना चाहती थी, ठीक है, कपड़े खरीदने चाहती थी, अब वो बाजार गई, तो राजा बाजार गई खरीदने को, तो Radha went to market to buy the clothes. Radha कपड़े खरीदने को बाजार गई, तो ने आ गया यहाँ पर। तो अब यहाँ हमने जो यूज किया है टू प्लस बी की फर्स्ट फॉर्म, यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। दूसरा हमने जब कहा था कि पैसिव में बनेगा तो हम क्या करेंगे, टू बी का प्रयोग कर देंगे। जैसे they have some bills they must pay them, they have some bills to be paid. ठीक है, तो यहाँ आप देख सकते हैं टू बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया है। अब परफेक्ट Infinitive की हम बात कर लेते हैं। तो परफेक्ट Infinitive में हम क्या करेंगे, जो परफेक्ट Infinitive है उसका हम क्या करेंगे, ठीक, यहाँ जो Infinitive का कार्य है वो Finite Verb के कार्य के पहले पूरा कर लिया जाता है। ठीक है, जब पहले ही पूरा कर लिया तो परफेक्ट हो गया, पूर्ण हो गया। तो अब यहाँ आपको ध्यान रखना है कि जब एक्टिव वॉइस होगा तो टू हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी, और जब पैसिव वॉइस होगा तो टू हैव बीन वर्ब की थर्ड फॉर्म होगी। ठीक है, टू हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म एक्टिव वॉइस में और to have been plus verb की थर्ड फॉर्म पैसिव वॉइस में। जरा देख लें, Rashmi top the list, she was very glad. Rashmi ने लिस्ट में टॉप किया, वह बहुत खुश थी। तो अब देखिए यहाँ आप समझ सकते हैं कि रश्मि ने टॉप किया तभी तो खुश थी। तो Rashmi was very glad to have top. तो यहाँ आप देख सकते हैं टू हैव प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया है। ठीक है, आगे देख लेते हैं दूसरा example, he has been punished by his teacher, ये पैसिव वॉइस में है, इट सीम्स टू सो। ठीक है, he seems to have been punished by the teacher. अब देखिए टू प्लस हैव बीन और वर्ब की थर्ड फॉर्म का यहाँ प्रयोग हुआ है, ये पैसिव वॉइस के लिए। ठीक, अब हम बात कर लेते हैं जीरंडियल Infinitive की। दोस्तों जीरंडियल Infinitive, ठीक है, अब दोस्तों ये जीरंडियल Infinitive जो होता है, इस Infinitive के जो इसके द्वारा जो उद्देश्य है, जो हमारा मकसद है, ठीक है, वो प्रकट होता है। जैसे के लिए हिंदी वाक्यों में लगा होता है, तो ये एडजेक्टिव या एडवर्ब का काम, यानी दोनों का काम करता है। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते हैं। जैसे He gave me a jacket, उसने मुझे एक जैकेट दी। He asked me to wear it, उसने मुझे इसे पहनने को कहा। तो अब देखिए पहनने के लिए तो दी थी, तो के लिए यहाँ शब्द आ गया। He gave me a jacket to wear, उसने मुझे पहनने के लिए जैकेट दी। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। जो इसका हम पार्ट टू लेकर आएंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपसे बार बार इसलिए कह रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से आपकी बेहतरीन सेशन, बेहतरीन क्लास शुरू होगी। grammar और वोकैब और लिटरेचर को बेहतर करना चाहते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ Zakir New English Teacher से ही जुड़े रहें, हमारे साथ बंधे रहें। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, जिससे वो स्टूडेंट जो लिटरेचर, grammar और वोकैब में कमज़ोर हैं तो उन्हें फ्री, बिल्कुल फ्री क्लासेस मिलती रहें। ऑथेंटिक बुकों से कंटेंट तैयार किया हुआ है और ये सब उनको मिलता रहे, उनके लिए बेहतरीन क्लासेस प्रोवाइड कर दिया है। यही हमारा उद्देश्य है, हम इसी पे ही वर्क करते हैं। दोस्तों आपके सहयोग की ज़रूरत है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आपसे विनम्र हम्बल रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों बहुत मेहनत करनी पड़ती है सिर्फ आपके लिए, लेकिन आप कोई रिस्पांस नहीं देते, कोई बात नहीं, लेकिन एक कमेंट ज़रूर छोड़िए, वीडियो कैसी लगी, कंटेंट कैसा लगा। लाजवाब हैं आप, बेहतर हैं आप, तो आप अपने आप को और बेहतर कीजिए और लाजवाब कीजिए। दोस्तों एक बात तो आपको मानना पड़ेगी, हर चीज़, एवरीथिंग इज़ डिफ़िकल्ट, हर चीज़ कठिन हो सकती है, बट नथिंग इज़ इम्पॉसिबल, लेकिन कोई असंभव नहीं हो सकती है। ठीक है, तो दोस्तों इन्हीं बातों के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। एक बार फिर से थैंक्स फॉर वॉचिंग।